हेलो दोस्तों, lovely inu के बारे में बात करने वाले हैं। रात को जो साढ़े नौ बजे AMA सेशन हुआ था, इनका जो चैट AMA सेशन हुआ था उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। सारे जो हाईलाइटेड पॉइंट्स हैं उनको हम समराइज करने वाले हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो रहने वाला है, लास्ट तक वीडियो में बने रहेगा दोस्तों। जैसा कि आप देख सकते हैं सीएमसी पर इसका जो प्राइस अभी फाइव सेवन की सीरीज में दिखाई दे रहा है, काफ़ी ज़्यादा डाउन में दिखाई दे रहा है दोस्तों। लगभग इतना ज़्यादा डाउन में है कि हम एक डॉलर से उन्नीस बीस मिलियन जो लवली टोकन है वो खरीद सकते हैं। और दोस्तों ये जो ये जो डाउनफॉल है और जो पैनिक सेलिंग हुई है जिसकी वजह से ये डाउनफॉल आया है, ये आफ्टर AMA सेशन और भी ज़्यादा देखने को मिली। तो इससे क्लियर कट ये पता चलता है दोस्तों कि जो AMA सेशन हुआ था वो पॉजिटिव नहीं रहा था, वो निगेटिव रहा था। उसका इंप्रेशन जो था होल्डर्स पे वो काफ़ी ज़्यादा निगेटिव पड़ा, इस वजह से पैनिक सेलिंग ज़्यादा देखने को मिली। तो सीधा सीधा हम AMA सेशन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। जैसे ही दोस्तों साढ़े नौ बजे इन्होंने पहले ही रिवील कर दिया था कि साढ़े नौ बजे हम AMA सेशन करवाने वाले हैं। तो जो सबसे पहली जो चीज़ थी जिस, जो जिसके बारे में जो डेवलपर था उसने टारगेट किया वो था डिगीफिनेक्स एक्सचेंज की जो लिस्टिंग थी। ये दोस्तों थोड़े से फ्रस्ट्रेट नजर आए पहली बार, हालांकि lovely inu की हिस्ट्री है इसमें होल्डर्स हमेशा फ्रस्ट्रेट और एंगर में नजर आते थे क्योंकि कमिटमेंट पूरा नहीं होने पर एंगर तो आई गई। लेकिन दोस्तों पहली बार जो डेवलपर थे वो थोड़े से फ्रस्ट्रेट नजर आए, तो ये देख के मुझे तो अच्छा भी लगा। लेकिन इन्होंने ये प्रॉब्लम हाईलाइट की दोस्तों कि जो इन्होंने डिगीफिनेक्स के लिए जो तरीका ढूंढा था अपकमिंग लिस्टिंग जो करवा रहे हैं वहाँ पर, तो जो रेफरल लिंक से हमको यहाँ पे ज्वाइन करना चाहिए था, तो इन्होंने काफ़ी रिक्वेस्ट किया बार बार कि ज्वाइन कीजिए ज्वाइन कीजिए। तो ये बोल रहे हैं कि यहाँ पर देखिए जि-, जितनी बड़ी हमारी कम्युनिटी है और जितने लोग यहाँ पर मैसेज वगैरह करते हैं, तो यहाँ पर जो रेफरल लिंक से जो ज्वाइन हुए हैं उनकी जो नंबर ऑफ जो काउंटिंग है वो सेवन सिक्स वन यानी कि सात सौ इकसठ लोगों ने ये वो चीज़ की है। तो इस चीज़ से वो परेशान थे कि वो चाहते थे कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा काउंटिंग बढ़ जाए, यानी कि वो चाहते थे कि कम से कम दस पंद्रह हज़ार लोग यहाँ पे ज्वाइन कर जाएँ। और दोस्तों ये चीज़ मैंने आपको पहले भी हाईलाइट, हाईलाइट कर दी थी एक वीडियो में कि जो ये डिगीफिनेक्स का जो ये तरीका है, जिस तरह से इसकी लिस्टिंग करवा रहे हैं रेफरल लिंक वाले तरीके से और पचास यूएसडीटी का जो लवली है वहाँ पर डिपॉजिट करवा रहे हैं, तो दोस्तों इससे काफ़ी ज़्यादा अर्न कर रहे होंगे ऑफकोर्स। इसी वजह से दोस्तों इन्होंने डील की होगी डिगीफिनेक्स से और उसी चीज़ का फ्रस्ट्रेट, फ्रस्ट्रेशन जो है ये दिखाई दे रहा था स्टार्टिंग में ही। उसके बाद में दोस्तों इन्होंने थोड़ा सा चैट सेशन जो था वो होल्डर्स के लिए ओपन किया कि आप मैसेज वगैरह क्वेश्चन वगैरह रेज कर सकते हो, तो काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आ गए कुछ सेकेंड्स में ही। तो उसके बाद में दोस्तों इन्होंने वन बाय वन जो क्वेश्चन थे उनके जो आंसर देना शुरू कर दिया। लेकिन दोस्तों इन्होंने वी थ्री स्वैप के बारे में भी काफ़ी अच्छी खासी बात की है। इन्होंने बोला कि first ever V three swap on Binance smart chain. और दोस्तों ये बोल रहे हैं कि वहाँ पर लवली का जो स्टैकिंग है वो थर्टी परसेंट, जो रेट है उसके साथ है। और दूसरी बात ये है दोस्तों कि जो लवली वी थ्री स्वैप है वो को, कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है, इन्होंने ऐसा बोला है। और दोस्तों जो वी थ्री स्वैप है इसका जो यूआई वर्जन है उसके बारे में भी इन्होंने डिस्कस किया था अपने AMA सेशन में। और दोस्तों मार्केटिंग का जब क्वेश्चन इनको मिला तो वहाँ पर इन्होंने उसको ये जवाब दिया उस होल्डर को पर्टिकुलरली कि जो इसकी मार्केटिंग है हम वो नेक्स्ट वीक से करने वाले हैं। जैसे इसका वी थ्री स्वैप जो है ऑलरेडी जो मार्केट में चल रहा है उसका एक और अपग्रेड ये लाने वाले हैं, कुछ अपडेट वगैरह उसमें कर रहे होंगे जिसका नाम इन्होंने दिया है वी थ्री you I upgrade. तो दोस्तों जैसे ही वो कंप्लीट होगा तो उसके बाद में उसकी मार्केटिंग करने वाले हैं। हालांकि अभी अगर, अगर अभी के हिसाब से देखा जाए तो जो वी थ्री स्वैप है हालांकि बड़ा प्रोडक्ट है ऑफकोर्स, लेकिन अभी वो डेड हुआ पड़ा है क्योंकि इन्होंने मार्केटिंग एक परसेंट भी नहीं की है। और देखते हैं अभी एक वीक का इन्होंने नाम लिया है, नेक्स्ट वीक से ये अगर इसकी मार्केटिंग करते हैं तो ये थोड़ा अच्छा रहने वाला है। इसके अलावा दोस्तों इन्होंने फिर जो बाकी के क्वेश्चन थे उनको रेज किया, जैसा कि जो एच वी टू के बारे में भी कई लोगों ने क्वेश्चंस पूछे थे, तो इन्होंने बोला है कि हम 12 अप्रैल को ही हमने प्लान कर लिया था कि वो ट्रेडिंग वगैरह सारी एक साथ ओपन हो जाएगी, लेकिन जो एक्सचेंजेस थे उनकी तरफ से अब ये डिले हो रहा है। इन्होंने सीधा सीधा ब्लेम जो था एक्सचेंजेस पर डाल दिया है, यानी कि जो हॉटबिट, बिटमार्ट, ला टोकन की ये बात करें। लेकिन दोस्तों अपार्ट फ्रॉम the AMA मैं आपको बता दूं जो ला टोकन एक्सचेंज है वहाँ पर जो migration है वो कंप्लीट हो चुका है। मेरा खुद का वहाँ पर हंड्रेड मिलियन Hideous था जो कि अनट्रेडेबल था काफ़ी टाइम से, तो अभी वहाँ पर एच वी टू शो होने लग गया। मुझे एक हज़ार एच वी टू मिल चुके हैं, लेकिन मैं अभी उनको ट्रेड नहीं कर सकता, कुछ भी नहीं कर सकता। अभी उनका वैल्यू जीरो दिखा रहा है इन टर्म्स ऑफ प्राइस। और दोस्तों जो बिटमार्ट है वहाँ पर भी जो ओल्डर वर्जन है Hideous का वो नहीं मिल रहा है, तो इसका मतलब दोस्तों अंडर migration वहाँ पर भी चल रहा है। सिर्फ प्रॉब्लम अभी देखने को मिल रही है जिस जिस टाइम पे मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ लगभग पाँच बजे हुए, तो अभी भी दोस्तों Hideous का जो वर्जन, जो पुराना वाला वर्जन है वो हॉटबिट पर तो दिखाई दे रहा है और नए वर्जन का कोई अता पता नहीं है। तो दोस्तों हो जाएगा, शायद ये एक दो दिन का टाइम ले सकता है और भी, एज ओनर सेड की जो एक्सचेंज है उनकी तरफ से ये डिले हो रहा है, तो ये चीज़ तो दोस्तों एक दो दिन में हो ही जाएगी, इस पर ज़्यादा प्रेशर नहीं है। लेकिन इन्होंने कॉइन्सबिट के बारे में बोला है कि ये बाकी एक्सचेंज की तरफ से ये डिले होने की वजह से जो कॉइन्सबिट है वहाँ पर जो सेलिंग प्रेशर है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। लेकिन दोस्तों जैसा कि मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में भी आपको बोला था कि ये भी इनका कोई ना कोई झोलमोल एक गेम हो सकता है, और वो लग भी रहा है दोस्तों, क्योंकि कॉइन्सबिट ऐसा एक्सचेंज है जिसको जैसा जैसा कि ये lovely inu जो ऑलरेडी कई ज़्यादा जो एक्सचेंज है वहाँ टायर थ्री के जो एक्सचेंज है वहाँ पर लिस्टेड है, ऐसा कैसे सेम Hideous भी कुछ एक्सचेंजेस पर लिस्टेड लिस्टेड है, तो लोगों ने वहीं पर उसको बाय करके ऑलरेडी रखा हुआ होगा अच्छे खासे अमाउंट में। तो कोई भी कॉइन्सबिट पे जाके उसको अलग से क्यों खरीदेगा, जो एच वी टू उसका वर्जन था तो वो ऑलरेडी अपने कन्वर्जन का वेट कर रहे होंगे, तो नया एच वी टू कोई खरीदने वाला है नहीं। तो दोस्तों अभी जैसा इन्होंने बोला कॉइन्सबिट पर जो सेलिंग प्रेशर बढ़ रहा है, तो मुझे ये नहीं समझ में आया कि सेलिंग प्रेशर वहाँ पे कैसे बढ़ सकता है, क्योंकि कॉइन्सबिट पर अगर सेल कर रहा होगा तो वो तो इसकी टीम ही हो सकती है, क्योंकि होल्डर्स तो कॉइन्सबिट पे जाके सेल करने वाले हैं नहीं। क्योंकि जैसा मैं खुद भी हूँ, अगर मैंने लाटोकन पर रखा हुआ था, हॉटबिट पर भी रखा हुआ है, तो दोस्तों मैं तो वेट कर रहा हूँ कि कब वो कन्वर्ट हो और कब वो ट्रेडेबल हो, क्योंकि मैं इधर उधर ट्रांसफर तो नहीं कर रहा हूँ। तो मुझे यहाँ पर भी थोड़ा इनका प्लान समझ में नहीं आ रहा है। और जैसा कि मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में भी बोला था दोस्तों कि जो दो चीज़ें वो एकदम एक दूसरे को अपोज कर रही हैं, कि इन्होंने जैसा बोला था कि पाँच लवली से हम एक एच वी टू खरीद पाएंगे, और दोस्तों इन्होंने एक दूसरी चीज़ बोली थी कि एच वी टू का जो लॉन्चिंग प्राइस है वो पाँच डॉलर रहने वाला है। तो ये दोनों चीज़ें दोस्तों, दोनों में से एक चीज़ कंप्लीट हो सकती है ये मानने में आता है, लेकिन दोनों एक साथ बिल्कुल भी नहीं हो सकता है, क्योंकि अगर ऐसा होगा तो एच वी टू कोई रखेगा ही नहीं दोस्तों, क्योंकि जितने भी लवली हैं उसको भी वो एच वी टू में कन्वर्ट करके बेच के निकल जाएगा। तो लोगों के पास ना तो लवली रहेगा ना एच वी टू रहेगा, सिर्फ पैसा रहेगा, और ऐसा कोई भी प्रोजेक्ट नहीं चाह सकता और ऐसा हो भी नहीं सकता, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों इतना पैसा आएगा कहाँ से, अगर लवली की जिस जिस हिसाब से सप्लाई है तो पूरा जो Hideous है वो पूरा का पूरा ही कहीं ना कहीं लवली की लवली से स्वैप हो जाएगा, तो फिर वो मतलब लवली बचेगा ही क्या, किसी के पास लवली होगा ही नहीं एक भी टोकन। तो ऐसा कोई भी नहीं कर सकता और ऐसा होगा भी नहीं। या तो दोस्तों ये कुछ प्लान करेंगे यहाँ पर, या तो इसका प्राइस पाँच डॉलर बिल्कुल नहीं रहने वाला है, या फिर ये ये ऐसा करने वाले हैं कि जो इसका अगर पाँच डॉलर रहता है तो लवली जो पाँच लवली से एक एच वी टू खरीदने की बात करें वो बिल्कुल भी नहीं होगा। लेकिन दोस्तों AMA सेशन में इन्होंने बोला है कि जो वी थ्री स्वैप है, इनका खुद का जो लवली वी थ्री स्वैप है, ये वहाँ पर जल्दी इस चीज़ को करवाने वाले हैं, लिक्विडिटी वगैरह ऐड करेंगे ये वहाँ पर एच वी टू की, जिस जहाँ पर हम पाँच लवली से एक एच वी टू खरीद पाएंगे। अगर ये बात इन्होंने बोल दी है तो इसका मतलब दोस्तों साफ साफ क्लियर हो गया मेरे हिसाब से तो कि जो इसका प्राइस है एच बी टू का वो पाँच डॉलर बिल्कुल भी नहीं रहने वाला है, ठीक है। इसके अलावा जो बाकी की जो क्वेश्चंस थे उनके बारे में भी इन्होंने बात की है कि जो कहने का मतलब ये जो लवली की प्राइस के रिगार्डिंग किसी ने पूछा होगा तो ये बोल रहे हैं कि जैसा कि अभी आप प्राइस, इन्होंने चार्ट वगैरह भी दिखाए थे दोस्तों यहाँ पर कि जैसा कि जो टीम है, जैसा कि लवली टीम है या डेवलपर है और होल्डर्स हैं, तो उनके बीच में अंडरस्टैंडिंग को लेकर इन्होंने प्रॉब्लम रेज की। और दोस्तों मुझे ये कोई रीज़न नहीं लगता, ये बिल्कुल सिली रीज़न है, क्योंकि अंडरस्टैंडिंग तो तब होगी ना जब आप कमिटमेंट करोगे और उसको पूरा करोगे। क्योंकि दोस्तों लवली की टीम की सबसे बड़ी प्रॉब्लम ही यही रही है कि इन्होंने हमेशा जब भी ट्वीट किए हैं या जब भी कभी भी इन्होंने अपडेट दिए हैं या AMA सेशन किया है तो इन्होंने कुछ ना कुछ कमिट किया है नया और उस कमिटमेंट को कभी पूरा नहीं किया है, तो होल्डर्स आकर भी इसको सपोर्ट नहीं कर पाएंगे और ये चाह रहे हैं कि इनकी जो कम्युनिटी इनको सपोर्ट करे, तो ये तो बहुत पॉसिबल नहीं होने वाला है जब तक आप कुछ अच्छा नहीं करोगे। तो इन्होंने प्राइस का जो रीज़न था सिंपल सा यही बताया कि जो अंडरस्टैंडिंग थी वो नहीं है और पैनिक सेलिंग काफ़ी ज़्यादा हो रही है। और ये तो सच है, पैनिक सेलिंग तो काफ़ी ज़्यादा हो रही है। इवन मैं तो ये कहता हूँ कि जो AMA सेशन हुआ है उसके बाद तो और ज़्यादा इसमें पैनिक सेलिंग देखने को मिली है, तो इस वजह से प्राइस तो डाउन जाएगा ऑफकोर्स। इसके अलावा जो नेक्स्ट जो क्वेश्चन थे वो काफ़ी ज़्यादा एक ही होल्डर ने पूछ लिए थे, मुरली नाम का कोई आदमी था, तो उसने काफ़ी ज़्यादा नौ से दस क्वेश्चन रेज किए थे सारे। तो उसमें दोस्तों सारे लगभग सारे क्वेश्चन शामिल हो गए, जैसा कि उन्होंने पूछा वन डॉलर के बारे में, लिस्टिंग के बारे में, उन्होंने पूछा बर्निंग प्लान जो है आपका उसके बारे में बताओ, मार्केटिंग क्यों नहीं कर रहे हो, मार्केट कैप इंक्रीज क्यों नहीं हो रही है, आपके स्टेटमेंट कंफ्यूजिंग क्यों लग रहे हैं, जैसा कि वो पाँच डॉलर वाला जो लॉन्चिंग प्राइस है एच बी टू का, या फिर पाँच लवली से जो एक एच बी टू खरीदा जाएगा, तो इस टाइप के उसने सारे क्वेश्चन रेज किए और वन बाय वन इन्होंने उनका जवाब भी दिया। जैसा कि जो विजन था तो इन्होंने बोला विजन पर हम कंटिन्यूसली काम कर रहे हैं, लेकिन जो बियरिश मार्केट है, अगर आप सोचिए अगर हम उस पर विजन पर काम नहीं कर रहे होते तो इतने ज़्यादा बियरिश मार्केट में, यानी कि उनका कहने का मतलब ये था जो lovely inu का जो प्राइस है, जो इसकी हालात है अभी जो प्राइस डाउन जा रहा है, तो उस टाइम पे कौन AMA सेशन कराएगा, कौन डेवलपर, अगर उसको भागना ही है, स्कैम ही करना है, तो ऐसे AMA सेशन वो क्यों करवाएगा। तो ये उस चीज़ पर ये चीज़ बोल रहे हैं कि हम भागने वाले नहीं हैं और हम हमारे विजन पर कंटिन्यूसली काम कर रहे हैं, हालांकि इसमें डिले हो रहा है। तो ये अंडरस्टैंडिंग वाली प्रॉब्लम इन्होंने बता दी जो कि बिल्कुल है ही नहीं। इसके अलावा जो डिगीफिनेक्स एक्सचेंज लिस्टिंग की इन्होंने बात की, कैसा जैसा कि वो होल्डर्स ने listings के बारे में पूछा, तो इन्होंने फिर से डिगीफिनेक्स एक्सचेंज को ही कहीं ना कहीं टारगेट कर लिया है कि हमने तो रिक्वेस्ट की थी हमारे मेंबर से कि वहाँ पे आओ, तो वो कर ही नहीं रहे वगैरह वगैरह ऐसा कुछ। हालांकि दोस्तों चिंता मत कीजिए, डिगीफिनेक्स पर तो ये लिस्ट हो ही जाएगा, क्योंकि वो अनाउंसमेंट में साफ साफ लिखा हुआ है कि हंड्रेड से ज़्यादा अगर वहाँ पे रेफरल आ जाते हैं तो डिगीफिनेक्स उसको लिस्ट करने वाला है। तो और यहाँ पर सेवन सिक्स वन हो चुके हैं, तो काउंटिंग तो लगभग सात गुना ज़्यादा हो गई, तो ये तो लिस्ट हो ही जाएगा। इसके अलावा जो नेक्स्ट क्वेश्चन रहे होंगे उसका दो, दोस्तों इन्होंने पूछा है कि जो बर्निंग प्लान था जो इनका, तो ये बोल रहे हैं कि हमने अपना हमारा जो बर्निंग प्लान था वो बिजनेस प्लान में ऑलरेडी बोल दिया है कि जितना भी इसके प्रोडक्ट से हम इनकम करने वाले हैं। हालांकि दोस्तों इनके प्रोडक्ट से इनकम क्या करेंगे, जब तक उनकी मार्केटिंग नहीं होगी तो उनको कोई यूज़ नहीं करेगा, और अगर यूज़ नहीं करेगा तो प्रोडक्ट कहाँ से आएंगे, तो कहाँ से उसकी अर्निंग होगी। तो दोस्तों ये अर्निंग इस तरीके से, दोस्तों एक चीज़ और, जो डिगीफिनेक्स एक्सचेंज है यहाँ से ये पक्का अर्निंग कर रहे होंगे पक्का, इसी वजह से इन्होंने पहले ही डील किया होगा कि हम, हम आपको और ज़्यादा यूज़र देंगे हमारे रेफरल लिंक से, और आप हमें इतना इतना हमें या फिर हमारी फ्री में लिस्टिंग करवा दो, हमें इतना पैसा दे दो वगैरह वगैरह।
तो यही उनका कुछ प्लान रहा होगा, इसी वजह से ये होल्डर जो इसका डेवलपर है वो थोड़ा फ्रस्ट्रेटेड भी दिखाई दे रहा है। इसके अलावा मार्केटिंग के बारे में इन्होंने साफ साफ बोल दिया था कि हम इंतजार करें जो we three you I upgrade है, यानी कि जो we three swap है दोस्तों उसका you I upgrade, यानी कि कुछ अपडेट उसमें लाने वाले होंगे, जिसके बारे में इन्होंने बोला कि हम नेक्स्ट वीक से वो करने वाले हैं, तो उसके बाद में हम मार्केटिंग इसकी शुरू कर देंगे। तो देखते हैं क्या होता है एक वीक के बाद में, कोई भरोसा अभी नहीं कर सकते हैं अभी तो। और इसके बाद में इन्होंने जो migration वाली बात थी उसके बारे में ये बोल दिया कि सक्सेसफुली migration वगैरह सारा कंप्लीट हो गया हमारी साइड से, और जो लवली we three swap है वहाँ पर ही जो रेशो है पाँच लवली और एच वी टू का, ये अभी नहीं मिल सकता, लेकिन ये जल्दी दिखेगा लवली we three swap पर। तो दोस्तों ये बात ध्यान से सुनने वाली थी, क्योंकि जो लवली जो जो भी होल्डर्स का ये क्वेश्चन था कि लव, पाँच लवली से एक एच वी टू खरीद पाएंगे या नहीं पाएंगे, तो इसका जवाब ये है दोस्तों, खरीद तो आप पाओगे जल्दी, हालांकि वो जल्द कब होगा ये नहीं पता, हालांकि हो सकता है एक दो दिन में या इस वीक में ही। तो इन्होंने साफ साफ बोल दिया दोस्तों कि पाँच लवली से एक एच बी टू आप सिर्फ और सिर्फ लवली we three swap पर ही स्वैप कर पाओगे। तो ये साफ चीज़ हो गई। और इससे दोस्तों ये भी पता चल रहा है कि अपने जो we three swap है उसके उसका यूज़ कैसे बढ़ा रहे हैं, कहीं ना कहीं उस चाहते हैं कि उसके यूज़र्स बढ़ें। तो हम भी मजबूरी में जाके अगर हमको अपने पाँच लवली से एक एच बी टू कर खरीदना होगा तो हमें we three swap पर ही जाना पड़ेगा मजबूरी में, ठीक है। तो ये चीज़ भी है, इस इससे जो we three swap है उसका जो यूज यूज़र्स हैं वो बढ़ेंगे, इसका थोड़ा यूज़ केस बढ़ेगा, तो ये चीज़ अच्छी है। और किसी ने दोस्तों ये भी पूछा था कि जो lovely inu है उसका migration प्लान तो आप कर नहीं रहे हो ना कोई अगला नेक्स्ट, तो इन्होंने बोल दिया साफ साफ कि there is no migration plan in Lovely, मतलब जो लवली है उसका कोई अलग वर्जन नहीं आने वाला है, ठीक है। उसके अलावा जो रिप्लाई किया था इन्होंने अगले जो क्वेश्चन, हाँ जो लिक्विडिटी थी, जो एच वी टू की जो लिक्विडिटी है वो जो we three swap है या कहीं पर भी कहाँ पर होने वाली है, कहने का मतलब, तो इन्होंने बोला है कि नेक्स्ट वीक हम करने वाले हैं उसकी लिक्विडिटी को एड। वही सेम क्वेश्चन था I think ये तो, कि एच वी टू की जो लिक्विडिटी है वो उसको we three swap पर ये लाने वाले हैं नेक्स्ट वीक, ठीक है, जो लवली के साथ ये स्वैप करेंगे, शायद उस वजह से ये बोला होगा। अगले जो क्वेश्चन थे उनके बारे में इन्होंने बोला है, जैसा कि किसी ने पूछा कि Hideous V two swap BitMart पर क्यों नहीं हो रहा है, तो ये बोल रहे हैं कि जो एक्सचेंजेज हैं वो इन पर काम कर रहे हैं कंटिन्यूसली, ये जल्दी देखने को मिल जाएगा। और जल्द का मतलब एक दो दिन हो सकता है, क्योंकि लाट टोकन पर तो हो चुका है जैसा कि मैंने आपको बता दिया ऑलरेडी। और जो बिटमार्ट है वहाँ पर अंडर migration चल रहा है, क्योंकि ओल्डर वर्जन नहीं मिल रहा है, तो इसका मतलब वहाँ पर भी काम तो चल ही रहा है, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों इन्होंने बोला है कि जो listings हैं बड़ी बड़ी, जैसे कि टॉप एक्सचेंजेस बाइनेंस कोइनबेस, तो उन पर लिस्ट क्यों नहीं हो रहा है, तो इन्होंने साफ साफ ये बोला है कि जो we three हम यानी कि ये चाह रहे हैं, ये बोल रहे हैं साफ साफ कि जो बड़े बड़े टायर वन एक्सचेंजेस हैं वो साफ साफ ये बोल रहे हैं कि वो लवली को तभी लिस्ट करेंगे जब वो उनके प्रोडक्ट है उनका ऑडिट सर्टिक वो मांग रहे हैं, यानी कि जैसा कि we three swap है या ऑडिट सर्विसेज है, तो उन सबका भी ऑडिट सर्विस वो मांग रहे हैं सर्टिक से। तो ये सब चीज़ें तो इन इनको पता होना चाहिए हालांकि इस चीज़ के बारे में। तो तो कहने का मतलब ये बोल रहे हैं कि सर्टिक ऑडिट करवाएंगे पहले ये we three swap का या अपने जो बाकी के प्रोडक्ट है उनका, उसके बाद में जो लिस्टिंग है उनके लिए अप्लाई करेंगे जो टायर वन एक्सचेंज है, यानी कि बाइनेंस कोइनबेस वगैरह। तो ये तो साफ इन्होंने एक्सक्यूज़ दे दिया है, ऐसा कुछ नहीं है।
तो वी थ्री स्वैप की जो स्टार्टिंग वगैरह वो तो ऑनबोर्डिंग है ही। और दोस्तों दूसरी चीज़ इन्होंने पूछी है यहाँ पर, किसी ने पूछा होगा कि जो आपका जो बिजनेस प्लान था, हाँ जो बिजनेस प्लान था उसका क्या हुआ, आपने उसको रिवील कर दिया लेकिन उसके बारे में कुछ बोला ही नहीं। तो इन्होंने ये बोला है दोस्तों कि हमारे प्रोडक्ट जैसे जैसे यूज यूजर्स उसके बढ़ेंगे तभी तो हम अर्न कर पाएंगे। और जैसा, और दोस्तों इसमें उन्होंने वो डिगी फिनिक्स वाले का वापस से इनडायरेक्टली डाल ही दिया था कि आपने रेफरल लिंक से ज्वाइन ही नहीं किया तो हम अर्निंग कहाँ से करेंगे। तो इन्होंने उसमें बोला है कि जो बर्निंग है उसका जो पूरा कहने का मतलब इनकम रहने वाला है, जो भी इनके प्रोडक्ट है उनका 85% से ये बर्निंग करने वाले हैं। तो अभी मुझे नहीं लगता दोस्तों कि इनके कोई भी प्रोडक्ट इनको पैसा कमा के दे रहे होंगे उतना खासा अच्छे खासे अमाउंट में, क्योंकि जब तक मार्केटिंग नहीं तब तक पैसा नहीं, जब तक यूज़र नहीं बढ़ेंगे तो क्या फ़ायदा है ऐसी चीज़ों का। तो यही सब चीज़ें हुई थी दोस्तों डिस्कस AMA सेशन में, कुछ ज़्यादा अच्छा खासा नहीं हुआ है। लास्ट में दोस्तों इन्होंने एक क्लू और छोड़ा है, अब इसको गुड न्यूज़ लें या बैड न्यूज़ लें इसका कुछ पता नहीं है। इन्होंने ये बोला है दोस्तों कि जो लवली जो प्रोजेक्ट है, तो लवली की तरफ से दोस्तों तीन स्टेबल कॉइन ये देने वाले हैं मार्केट को बहुत जल्दी। तो ये चीज़ कब देंगे पता नहीं उसके बारे में, लेकिन स्टेबल कॉइन बोला है दोस्तों, तो ये चीज़ थोड़ी काफ़ी मतलब समझ में नहीं आई मुझे, क्योंकि स्टेबल कॉइन्स का मतलब तो ये होता है कि जो बड़े प्रोजेक्ट होने वाले हैं और उनका प्राइस में जो फ्लक्चुएशन है वो इनकी तरह नहीं रहने वाला है मीम कॉइन्स की तरह। क्योंकि दोस्तों स्टेबल कॉइन का मतलब ये होता है कि जिनकी जो प्राइस है, जो लिक्विडिटी है, वो इतनी ज़्यादा कहने का मतलब वोलेटाइल नहीं होती है। तो देखते हैं दोस्तों फ्यूचर में ये क्या करने वाले हैं। फिलहाल मैं ज़्यादा इनसे एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ इतना एक्सपेक्ट करता हूँ कि इन्होंने जैसा बोला है कि ये बर्निंग करेंगे अप्रैल में और लवली वॉलेट लाने वाले हैं अप्रैल में। अगर ये दो चीज़ें भी आ जाती है तो मुझे मेरे लिए इतना काफ़ी है, क्योंकि मैं इतना ही एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। क्योंकि ज़्यादा एक्सपेक्ट करेंगे तो अगर वो चीज़ें फिर से पूरी नहीं होंगी तो फिर से गुस्सा आएगा, तो ऐसा मुझे चाहते नहीं है, मेरे को ऐसा नहीं चाहिए बिल्कुल भी। और हाँ, जिन्होंने बहुत ज़्यादा अमाउंट में इनको खरीदा हुआ था तो भैया वो तो अपना प्रॉफिट जैसा कि इसमें मिल नहीं रहे हालांकि मौका, लेकिन जब भी मिले बुक कर ही लेना, उनका कोई सोल्यूशन नहीं, क्योंकि उन्होंने पहले ही गलती कर दी है बहुत ज़्यादा अमाउंट डाल के। लेकिन जिन्होंने स्मार्ट तरीके से इसमें इन्वेस्ट किया होगा, जैसे कि किसी ने पचास डॉलर, चालीस डॉलर या किसी ने दस डॉलर, तो उनका अभी इतना ज़्यादा लॉस नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी वो पहले ही काफ़ी ज़्यादा लॉस में है। जैसा कि किसी ने पचास डॉलर खरीदा हुआ होगा तो उनका दस या पंद्रह डॉलर बचा हुआ है, तो अब ज़्यादा कहने का मतलब तीस से पैंतीस डॉलर तो ऑलरेडी खो चुके हैं, तो दस पंद्रह से को लेकर भी क्या करोगे। तो मेरा तो यही सजेशन रहेगा कि आप इसको होल्ड करके रखो, क्योंकि इसका प्राइस तो बढ़ेगा, क्योंकि स्कैम बिल्कुल भी नहीं है। क्योंकि एक ही चीज़ है जो मुझे इसको स्कैम नहीं कहने देती, क्योंकि ये मेहनत कर रहे हैं दोस्तों अपने प्रोडक्ट पर, तो ये काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। क्योंकि दोस्तों जो स्कैम कर रहा होता है वो कभी मेहनत नहीं करेगा। और जिस तरह से इनके प्रोडक्ट आ रहे हैं, जैसा कि अभी लवली वॉलेट की भी बात करें, ऑलरेडी वी थ्री स्वैप आया है, तो इन सब चीज़ों पे काफ़ी ज़्यादा काम तो किया होगा। और दोस्तों जो Asia Dubai expo event, sorry जो एशिया एक्सपो इवेंट होने वाली है दोबारा, उसमें भी ये पार्टिसिपेट करेंगे एज ए गोल्ड स्पॉन्सर। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ें चीज़ें आने वाली हैं अगले एक दो दो महीने में। तो मुझे लगता है कि अगले एक दो महीने काफ़ी अच्छे रहने वाले हैं और हमें प्रॉफिट बुक करने का चांस भी मिलेगा। तो फिलहाल यही था दोस्तों all about the AMA session. तो अगर आपको इन्फॉर्मेशन सही लगी तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं। फिलहाल के लिए थैंक यू.